उनकी नींद नहीं खुली, उन्होंने ये नहीं देखा कि ज़मीनी स्तर पर शराब की दुकान और मांस की दुकान हटी या नहीं।
छोटी छोटी बच्चियों को निकलना, स्कूल जाना, कॉलेज जाना मुश्किल पड़ा हुआ है।
कालीन सरकार को एक्शन लेना चाहिए और नशे मांस की दुकानें वहाँ से हटाना चाहिए, क्योंकि आने वाले भक्तों को निश्चित परेशानी होती है, दिक्कत।
कलेक्टर महोदय के पास ज्ञापन देने आई है कि अतिशीघ्र maihar और चित्रकूट से जो आदेश अनुसार आठ किलोमीटर दूर शराब और मांस की दुकानें होनी चाहिए, उस मांग को लेकर आज हम लोग उपस्थित हुए हैं।
नमस्कार, मैं मृदुल पांडे हूं और आप IBC24 के डिजिटल प्लेटफॉर्म Khabar Bebak को देख रहे हैं। अ, maihar और चित्रकूट जो एक ऐसे तीर्थ स्थान है जहां की, जहां से लोगों की बड़ी आस्था जुड़ी है। ना सिर्फ सतना जिला बल्कि पूरे देश के लोग यहाँ, अ, प्रभु श्री राम की नगरी चित्रकूट और maihar माँ शारदा की नगरी आते हैं। लेकिन यहाँ कुछ गतिविधियाँ ऐसी हैं जिसे लेकर लोगों की आस्था को चोट पहुँच रही है। उसी मुद्दे को लेकर आज कई लोग, अ, आंदोलन प्रदर्शन करते हमें दिख रहे हैं और यहाँ सतना कलेक्ट्रेट में मुखर होकर इस बा-, कुछ बातों का विरोध कर रहे हैं। वो कौन से मुद्दे हैं, क्या बातें हैं, इस विषय पर हम चर्चा कर लेते हैं। आ, किस बात को लेकर, किस मांग को लेकर आप लोग आज एकजुट हैं?
आज हम लोग maihar और चित्रकूट को पवित्र नगरी बनाने के लिए एकजुट हुए हैं, क्योंकि maihar और चित्रकूट में शराब और मांस की दुकान लंबे समय से संचालित है।
जी।
शासन द्वारा तो आदेश जारी किया गया है कि शराब और मांस की दुकानें हटाई जाएं, लेकिन आदेश जारी होने के एक साल बाद भी शराब और मांस की दुकानें नहीं हटाई गई हैं, जिससे maihar और चित्रकूट का जो अस्तित्व है वो कहीं ना कहीं खतरे में प-, पड़ रहा है। जो पवित्रता है, जिस आस्था के साथ लोग यहाँ आते हैं, वो कहीं ना कहीं, अ, यहाँ जब लोग पहुँचते हैं तो वो उनको आस्था को चोट पहुँचती है। इसलिए आज भारतीय शक्ति चेतना पार्टी और भगवती मानव कल्याण संगठन कलेक्टर महोदय के पास ज्ञापन देने आई है कि अतिशीघ्र maihar और चित्रकूट से जो आदेश अनुसार आठ किलोमीटर दूर शराब और मांस की दुकानें होनी चाहिए, उस मांग को लेकर आज हम लोग उपस्थित हुए हैं।
अच्छा, ये मांग आज की नहीं, काफ़ी पुरानी है, तो क्या लगता है प्रशासन इस, इस पर आज तक कोई कार्रवाई नहीं कर पाया?
सर, प्रशासन का तो केवल एक काम है, झूठ बोलना।
जी।
maihar को और चित्रकूट को पवित्र नगरी घोषित कर दिया इन्होंने।
जी।
भगवती मानव कल्याण संगठन और भारतीय शक्ति चेतना पार्टी के माध्यम से कई मर्तबा ज्ञापन दिया गया। तीन दस को आदेश पारित किया गया कि maihar नगरी पवित्र नगरी है और चित्रकूट भगवान राम की तपोस्थली है, वहाँ से आठ किलोमीटर दूर शराब और मांस की दुकानें संचालित करवाई जाए, वहाँ से तत्काल हटवाई जाएं। लेकिन शासन ने तो आदेश जारी कर दिया। आदेश जारी करने के बाद उनकी नींद नहीं खुली, उन्होंने ये नहीं देखा कि ज़मीनी स्तर पर शराब की दुकान और मांस की दुकान हटी या नहीं।
आज हम पुनः उस इस ज्ञापन के माध्यम से सरकार को पुनः सचेत कर रहे हैं कि अगर आपने आदेश जारी किया तो उसको तत्काल अमल में लाएं, वरना भगवती मानव कल्याण संगठन व भारतीय शक्ति चेतना पार्टी के तत्वाधान में विशाल जंगी प्रदर्शन किया जाएगा, जिसकी सारी जवाबदारी प्रशासन के ऊपर होगी।
कुछ महिलाएं भी हैं, किस तरह की दिक्कतें देखते हैं maihar और चित्रकूट में जब आ, ऐसी गतिविधियां देखते हैं कि जैसे मांस मदिरा की दुकानें हैं खुलेआम चल?
पहली बात तो जहाँ पवित्र नगरी नगरी है वहाँ तो आठ किलोमीटर के पहले तक कोई भी मांस मदिरा की दुकानें नहीं होना चाहिए। फिर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, अरे पढ़ा क्या रहे हो बेटी बचाओ। बेटियों को तो इस तरह से बेटियों के बच्चों बे, बेटियों के पतियों को शराब पिला पिला के नशे से ग्रसित किए हुए हैं, वो किस तरह से परेशान है, यहाँ तक कि उनको मतलब खाने के खाने के लगे हैं, बच्चों को पढ़ाने के लग, लिए लगा हुआ है। आए दिन कहीं भी निकल रही हूँ, निकलना छोटी छोटी बच्चियों को निकलना, स्कूल जाना, कॉलेज जाना मुश्किल पड़ा हुआ है।
देखिए शासन कितना सोया हुआ है। शाम होते ही गली गली नशे मांस एक
जैसे चित्रकूट और maihar की बात कर रहे हैं आप लोग, उस मांग को लेकर आई, वहाँ पे क्या देखती हैं आप उस विषय?
वहाँ पे देखते हैं कि भक्त लोगों को कितना ताड़ित किया जाता है। अभी अभी चित्रकूट में अमावस्या के कितना मतलब लड़ाई झगड़ा किया गया है, डंडे लाठियाँ चल गई हैं।
जी
बताइए धर्म नगरी में ये सब होना चाहिए? छोटी छोटी बच्चियों के साथ बलात्कार, ये कितने दर्दनाक और कितनी घिनौनी मतलब कार्य हो रहा है।
हम्म, जी जी
ये सब माने सोए हुए हैं, जाग नहीं रहे। कहने को बहना बोलते हैं, लेकिन बहनों के साथ कितनी घृणा कार्य कर रहे हैं।
जी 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 हाँ, देखा जाए तो अगर सत, चित्रकूट की बात करें तो चित्रकूट प्रभु श्री राम की तपोभूमि है और maihar माँ शारदा की नगरी जो है वो एक शक्तिपीठों में से एक है। बावजूद यहाँ मांस और मदिरा खुलेआम बिक रहा है और वहाँ जो देश भर से श्रद्धालु आते हैं वो काफ़ी परेशान होते हैं और इन सबसे जो असामाजिक तत्व हैं उनका जमावड़ा रहता है। इस विषय पर भी कुछ लोगों से बात कर लेते हैं। आप आप क्या कहना चाहेंगे इस विषय पे कि
मैं यही कहना चाहूँगा कि सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए।
हम्म,
चित्रकूट जैसे पवित्र नगरी घोषित किया गया, maihar पवित्र नगरी घोषित किया गया, तो इसमें निश्चित कालीन सरकार को एक्शन लेना चाहिए और नशे मांस की दुकानें वहाँ से हटाना चाहिए, क्योंकि आने वाले भक्तों को निश्चित परेशानी होती है, दिक्कतें होती हैं, अन्य दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है, अन्य दुर्घटनाएँ भी होती हैं, भीड़ भाड़ में लोग अन्य चीज़ों से ग्रसित होते हैं, तो इस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए, प्रयास करें।
हम्म, अच्छा, देश के जो बड़े तीर्थ हैं लगभग लगभग हर जगह पे मांस और मदिरा की बिक्री पर रोक लग चुकी है। क्या वजह लगती है कि सतना चित्रकूट और maihar जैसी पवित्र नगरी है, बड़े तीर्थ हैं, यहाँ अब तक क्यों नहीं रोक लग पाई?
क्योंकि जिस तरह से मध्य प्रदेश शासन और खासकर विंध्य क्षेत्र में जो भारतीय जनता पार्टी की राजनीति सक्रिय रही है वो केवल दिखावे की रही है।
तो ये थे वो लोग जो Maihar और चित्रकूट को, धार्मिक नगरी को आ, मांस और मदिरा की बिक्री से पूर्णतः चाहते हैं कि यहाँ पे पूरी तरह से रोक लग जाए और मांस और मदिरा की दुकानें वहाँ पे बंद हो जाएं। ये लगातार आ, मांग सतना ज़िले से उठ रही है और चित्रकूट और maihar को आ, मांस और मदिरा से कब जिला प्रशासन या प्रदेश सरकार मुक्त कराएगी, यह देखने वाली बात होगी। Mridul Pandey, IBC 24 Satna.